चैप्टर 6 ओके, what is chapter 6 triangles? if you mean introduction, हम chapter introductions नहीं हमने पहली क्लासेश में जो है वो पढ़ा है triangles की properties, ओके, what do triangles properties हमने बहुत सारी पढ़ी है और class 9 में हमने congrency of triangles पढ़ा है और उसके बारे में बहुत detail से बहुत अंदर तक हमने क्या किया है पढ़ा है, study किया, ठीक है उसके अलग-अलग shapes, उसके essay shapes, कुछ essay shapes, कुछ अलग-अलग type की shapes उसके two figures, having shame shape हमने पढ़ा है, S, S, side, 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 angle, side, angle, side, angle, side and RHS, यह सब चीज़ें हमने पढ़ी है पहले से पढ़ चुका है, ठीक है, class 9 में बहुत detail ही हमने पढ़ा है, ठीक है अब जैसे यहाँ पर है, तो यह भी एक triangle this is our triangle, अगर हम दोने से है ठीक है, अगर दोने की जो place है, वो same है तो हम चाहें यहाँ पर चड़के देख ले या फिर यहाँ पर चड़के देख ले, हमें तो same ही दिखेगा so this is also very important now, अब क्या है यहाँ पर देखे, similar figure okay, what do you mean by similar figure हम similar figure से क्या समझते है ठीक है, तो similar figure यानि कि उनका एक जैसा figure होना पर वो अलग अलग, अब जैसे वो अलग अलग नहीं होते जैसे हमने लिया यहाँ पर एक छोटा है this is, हमने यहाँ पर यह लिया यह इतना सा है, ठीक है और यह जो है, यह इतना बड़ा है ठीक है, अब हम कहेंगे कि यह दोनों अलग अलग है, नहीं हम बोलेंगे यह दोनों same है because this is also round and this is also round, ठीक है इसके अंदर भी space है, इसके अंदर भी space है तो बहले यह इसका बड़ा हिस्सा है पर हम इसको क्या बोलेंगे similar shape ओके तो यह होते हैं similar figures ओके so similar figures और फिर हम आगे जाके जैसे ताज महल है ठीक है अब हम ताज महल की जो pictures है तो यह तो बड़ी है इससे छोटी है इससे छोटी है इसे जैसे है इस ही के जैसे है इसे में भी fourth reading तो मितलब की ताज महल तो एक ही है पर उसकी pictures क्या है अलाग अला है ठीक है वैसे ही round circle triangle square और यह सब चीज़े तो सब इक ही जैसी है पर इसके जो shapes है बहल अलाग अला है ठीक है यही कि भी को समझाने का प्रयाज किया गया यहां पर now let's start exercise 6.1